Hello friends, welcome to my youtube channel G S classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में समाजशास्त्र की परिभाषा से रिलेटेड अपने पार्ट थ्री को सॉल्व करेंगे। इससे पहले इसके दो पार्ट ऑलरेडी प्रोवाइड किए जा चुके हैं, तो यदि अभी तक आपने उन दोनों पार्ट को सॉल्व नहीं किया है तो आप उन्हें भी जरूर सॉल्व कर लें। उन दोनों पार्ट का लिंक जो है आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया है, जहाँ से आप जो है उन्हें भी सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज के हमारे पार्ट थ्री के क्वेश्चन नंबर वन को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, उत्तर आधुनिकता कोई एक एकीकृत सिद्धांत नहीं है, फिर भी इसमें आधुनिकता से संबंधित विभिन्न सिद्धांतों का सम्मिलन है। यह कथन किसका है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है केलनर का, ऑप्शन नंबर बी रिटजर का, ऑप्शन नंबर सी हार्वे का और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जेमसन का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि जेमसन का। प्रश्नगत कथन जेमसन का है, वे समाजशास्त्री नहीं हैं, अपितु वे एक अमेरिकी मार्क्सवादी साहित्यिक आलोचक हैं। उन्होंने इस नए उभरते हुए उत्तर आधुनिक विश्व की संस्कृति का बहुत ही प्रभावी शब्दों में वर्णन विश्लेषण किया है। इस संघर्ष में उनकी दो पुस्तकें पोस्ट मॉडर्निज्म 1984 और the cultural logic of late capitalism 1991 उल्लेखनीय है। जेमसन के अनुसार अभी हाल के सौंदर्यपरक, दार्शनिक और सामाजिक समालोचनाओं का अन्वीक्षण यह बताता है कि यह कई रूप में इस अथवा उस अर्थ के अंत की बात करता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में यह किसका कथन है कि सामाजिक संघर्ष सुरक्षा कपाट का कार्य करता है? Option number A Karl Marx, option number B Lewis A Coser, option number C T Veblen और लास्ट है option number D Ralph Dahrendorf. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Lewis A Coser. Lewis A Coser ने अपने विचारों में मार्क्स के द्वंद्वात्मक संघर्ष एवं डेहरेनडॉर्फ के संघर्ष सिद्धांत को प्रस्तुत किया है। वे पहले प्रकारवादी समाजशास्त्री हैं जिन्होंने यह बताने की कोशिश की है कि संघर्ष समाज की व्यवस्था के लिए हानिकारक होते हुए भी कभी-कभी सुरक्षा का पार्ट यानी कि सेफ्टी वैल्यू का कार्य करता है, जिससे वर्तमान सामाजिक व्यवस्था को बने रहने में सुविधा होती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासन द्वारा अंग्रेजी में शिक्षा लागू करने पर यह तर्क किसने दिया था कि यह उच्च वर्ग को शेष समाज से अलग रखने की परिचायक हुई? Option number A Radha Kamal Mukherjee, option number B DP Mukherjee, option number C A R Desai और लास्ट है option number D M N Srinivas. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ए आर देसाई। मार्क्सवादी विचारधारा के प्रति आजन्म प्रतिबद्ध रहे भारतीय समाजशास्त्री अक्षय कुमार रमणलाल देसाई की गणना मुंबई विश्वविद्यालय के प्रथम पंक्ति और देश के अग्रणी समाजशास्त्रों में की जाती है। उन्होंने बताया है कि ब्रिटिश शासन द्वारा अंग्रेजी में शिक्षा लागू करने पर सिद्ध यह उच्च वर्ग को शेष समाज से अलग रखने की परिचायक सिद्ध हुई। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा हमारे युग का नवीनतम तथा सुव्यापक तथ्य पूंजीवाद नहीं यांत्रिकरण है, आधुनिक पूंजीवाद तो मात्र उसका परिणाम है। ऑप्शन नंबर ए आगमन एवं नेकाफ, ऑप्शन नंबर बी मैकाबर एवं Page, option number C Marx और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी वेबलन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि वेबलन ने। प्रश्नगत कथन या वेबलन ने कहा है, वेबलन ने पूंजीवाद के बजाय तकनीकीवाद पर अपनी राजनीतिक आशाओं को आधारित किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने यह मत जो है व्यक्त किया है कि वर्ग प्रसिद्ध को न केवल उत्पादन के विशिष्ट स्वरूप के आधार पर बल्कि उस सामाजिक संस्रूपण जिसके वे सदस्य हैं के आधार पर परिभाषित किया जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए Tom Bottomore, option number B Louis Althusser, option number C Cyrus Bhanji और लास्ट है option number D E B Chernov. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि लुइस अल्थ्यूजर। बीसवीं शताब्दी के सर्वाधिक मौलिक और प्रखर फ्रांसीसी नव मार्क्सवादी सामाजिक दार्शनिक एवं चिंतक लुइस अल्थ्यूजर ने मानविकी और सामाजिक विज्ञानों में एक करिश्माई किंतु अत्यंत विवादास्पद सिद्धांत के सिद्धांतकार के रूप में जो है अपनी छाप अंकित की है। उन्होंने कहा है कि वर्ग प्रसिद्ध को न केवल उत्पादन के विशिष्ट स्वरूप के आधार पर बल्कि उस सामाजिक संरूपण जिसके वे सदस्य हैं के आधार पर परिभाषित किया जाना चाहिए। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने यह मत दिया है कि स्तरीकरण समाज की एक प्रकार्यात्मक आवश्यकता है? तो यह किसने मत दिया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि के डेविस एवं डब्ल्यू ई मूरे ने। के डेविस एवं डब्ल्यू ए मूर के अनुसार स्तरीकरण समाज की एक प्रकार्यात्मक आवश्यकता है। किसी सामाजिक व्यवस्था में प्रतिष्ठा, प्रभाव, शक्ति, संपत्ति तथा सुविधाओं आदि की विभिन्नता के आधार पर परिस्थितियों एवं भूमिकाओं की अपेक्षाकृत अस्थायी श्रेणीबद्धता को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने व्यवस्थापन को विरोधी सहयोग कहा है? किसने जो है व्यवस्थापन को विरोधी सहयोग कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि समनर ने। समनर ने व्यवस्थापन को विरोधी सहयोग कहा है एवं प्रारंभिक अमेरिकी एक जो है प्रारंभिक अमेर, अमेरिकी समाजशास्त्री तथा अर्थशास्त्री विलियम ग्राहम समनर का नाम प्रमुख रूप से जनरीतियों यानी कि फोकवेज के अध्ययन के साथ जुड़ा है। एल विश्वविद्यालय यानी कि अमेरिका में समाजशास्त्र विभाग की स्थापना का श्रेय समनर को जाता है। ऐसा माना जाता है कि समनर ही प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने अमेरिका में समाजशास्त्र के अध्यापन की शुरुआत की। समनर अमेरिका में हस्तक्षेपात्मक सामाजिक डार्विनवादी नीति के पोषक के पोषक के रूप में जो है जाने जाते हैं। समायोजन विरोधपूर्ण सहयोग है। इसका तात्पर्य है कि समायोजन के अंतर्गत विरोध पूर्णतः समाप्त नहीं होता बल्कि इसे कुछ समय के लिए दबा दिया जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, यह किसने कहा है कि मानवों की अंतः आश्रितता को समाज के रूप में परिभाषित किया जा सकता किया जा सकता है? तो यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एन एस टिमासेफ ने। एन एस टिमासेफ एक जो है बहुचर्चित बहुचर्चित समाजशास्त्री हैं। उन्होंने कहा है कि मानवों की अंतः आश्रितता को समाज के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने कहा है कि अपराध सामान्य एवं प्रकार्यात्मक दोनों है? तो यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इमाइल दुर्खीम ने। यानी कि इमाइल दुर्खीम ने कहा है कि अपराध सामान्य एवं प्रकार्यात्मक दोनों है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा हमारे युग का नवीनतम तथा सुव्यापक तथा पूंजीवाद नियंत्रण पूंजीवाद नहीं यांत्रिकरण है, आधुनिक पूंजीवाद तो मात्र उसका परिणाम है। तो यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वेबलेन ने। वेबलेन ने कहा है कि हमारे युग का नवीनतम तथा सुव्यापक तत्व पूंजीवाद नहीं यांत्रिकरण है, आधुनिक पूंजीवाद तो मात्र उसका परिणाम है। ठीक है, तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, किसने यह मत व्यक्त किया है कि वर्ग प्रसिद्ध को न केवल उत्पादन के विशिष्ट स्वरूप के आधार पर बल्कि उस सामाजिक संस्रूपण जिसके वे सदस्य के आधार पर परिभाषित किया जाना चाहिए। तो यह किसके मत के या जो है यह मत किसने व्यक्त किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लुइस अल्थुजर ने। उपर्युक्त जो व्यक्त है, उपर्युक्त जो कथन है या जो है लुइस अल्थुजर ने जो है व्यक्त किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने तर्क दिया है कि भारतीय समाज का आनुभाविक समाजशास्त्र संभव नहीं है? तो यह तर्क किसने दिया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ए के सरन ने। ए के सरन एक सुप्रसिद्ध समाजशास्त्री थे। उनका मत है कि भारतीय समाज का आनुभाविक समाजशास्त्र संभव नहीं है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें, और यदि आप जो है इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी प्रैक्टिस सेट हैं उन सभी के पीडीएफ अवेलेबल है, जिसे आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों के लिए GIC LECTURER के लिए स्पेशल टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई है, जो लगभग 17 दिन से कंटिन्यू चल रही है। यानी कि जो मॉक टेस्ट होता है वो फुल लेंथ का मॉक टेस्ट होगा, ये एग्जाम तक कंटिन्यू ऐसे चलता रहेगा। जो मॉक टेस्ट का टाइमिंग है वो 10 पीएम है। तो यदि आप जो है मॉक टेस्ट में पार्टिसिपेट यानी कि टेस्ट सीरीज के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ से आप रेगुलर इवनिंग में टेन पी एम पे जो है मॉक टेस्ट दे पाएंगे। मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री में है, उसका आप लोगों से कोई भी कॉस्ट नहीं लिया जाता है। तो आप लोग जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किए प्रोवाइड किए गए टेलीग्राम के लिंक से जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां से आपको काफ़ी हेल्प देखने को मिलेगी। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे अगले प्रश्न को।
आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि भारत की एकता इसके इतिहास में अधिकांश समय सामाजिक या राजनीतिक एकता होने की बजाय सांस्कृतिक ही रही है? तो यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एम एन श्रीनिवास ने। एम एन श्रीनिवास भारतीय समाजशास्त्रियों में अग्रणी समझे जाते हैं। उन्होंने कहा है कि भारत की एकता इसके इतिहास में अधिकांश समय सामाजिक या राजनीतिक एकता होने की बजाय सांस्कृतिक ही रही है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा वास्तव में व्यक्ति की वर्ग स्थिति की उसकी बाजार स्थिति है? Option number A K Marx, option number B Max Weber, option number C C W Mills और लास्ट है option number D J Bernard. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मैक्स वेबर। मैक्स वेबर के अनुसार वर्ग ऐसे व्यक्तियों का एक समूह है जिनकी समान वर्ग परिस्थिति होती है। ऐसे समूह के व्यक्तियों का समान जीवन अवसर प्राप्त होते हैं। मार्क्स से भिन्न वेबर के, वे, मार्क्स से भिन्न वेबर ने जो है वर्ग रचना में बाजार की भूमिका को रेखांकित किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, अनुकूलन का अंतिम चरण सात्मीकरण है, किसने कहा या किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एस पैटरसन ने। एस पैटरसन ने कहा है कि अनुकूलन का अंतिम चरण सात्मीकरण है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसके अनुसार स्वजातिवाद संघर्ष का प्रथम प्रमुख आधार है? किसके अनुसार स्वजातिवाद संघर्ष का प्रथम प्रमुख आधार है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि के डेविस के अनुसार। के डेविस के अनुसार स्वजातिवाद संघर्ष का प्रथम प्रमुख आधार है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि विज्ञान अवलोकन से प्रारंभ होता है और अंतिम वैधता के लिए अंततः अवलोकन हेतु वापस लौटना पड़ता है? तो यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गुडे एवं हार्ट ने। गुडे और हार्ट ने कहा है कि विज्ञान अवलोकन से प्रारंभ होता है और अंतिम वैधता के लिए अंततः अवलोकन हेतु वापस लौटना पड़ता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि जाति मूलतः एक मानसिक दशा है? तो यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एम एन श्रीनिवास ने। ठीक है, बी आर अंबेडकर के अनुसार जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी हमारा जो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बी आर अंबेडकर। ठीक है, बी आर अंबेडकर के अनुसार जाति मूलतः एक मानसिक दशा, या किसने कहा दिया? बी आर अंबेडकर ने कहा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जाति मूलतः एक मानसिक दशा है, यह बी आर अंबेडकर ने कहा है। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, ए आर देसाई की राष्ट्रवाद की परिभाषा किससे प्रेरित है? तो यह किससे प्रेरित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ई एच कार से। ए आर देसाई की राष्ट्रवाद की परिभाषा जो है यह ई एच कार से प्रेरित है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा है विज्ञान का संबंध पद्य से है ना कि विषय सामग्री से? तो यह किसने कहा है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि स्टुअर्ट चेज से। स्टुअर्ट चेज ने कहा है कि विज्ञान का संबंध पद्य से है ना कि विषय सामग्री से। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, किस विद्वान ने कहा है कि समाजशास्त्र सामाजिक जीवन का वैज्ञानिक अध्ययन है? या किस विद्वान ने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आगबर्न ने। समाजशास्त्र सामाजिक जीवन का वैज्ञानिक अध्ययन है, यह कथन आगबर्न एवं निपकॉफ ने कहा है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वातावरण में वो सब बाह्य तत्व आ जाते हैं जिन्होंने व्यक्ति को जीवन आरंभ करने के समय में प्रभावित किया है, यह कथन था। तो यह कथन किसका था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि वुडवर्थ का। वातावरण में वे सब बाह्य तत्व आ जाते हैं जिन्होंने व्यक्ति को जीवन आरंभ करने के समय में से प्रभावित किया है, यह कथन वुडवर्थ का है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका मत है कि मानव समाज का विज्ञान अभी भी अभी अति शैशवा अवस्था में, मानव समाज का विज्ञान अभी अति शैशवा अवस्था में, यह किसका मत है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि वी मैलिनोवस्की का। वी मैलिनोवस्की का मत है कि मानव समाज का विज्ञान जो है अभी भी अति शैशवा अवस्था में है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, कार्ल मार्क्स की निम्नलिखित कृतियों में कथन, कार्ल मार्क्स की निम्नलिखित कृतियों में कथन the history of all hitherto society in the history of class struggle किससे संबंधित है? या किससे संबंधित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848 से। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848 में मार्क्स और एंगल्स ने लिखा है कि अभी तक के सभी समाजों का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसके अनुसार त्वरित उग्र सामाजिक परिवर्तन तभी आज आ, आ सकता है जब क्रांतिकारी चेतना का पूर्ण विकास हो? तो यह किसके अनुसार है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ग्रामसी ने। ग्रामसी के अनुसार त्वरित उग्र सामाजिक परिवर्तन तभी आ सकता है जब क्रांतिकारी चेतना का पूर्ण विकास हो। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, आधुनिकता एक अधूरी परियोजना है, यह किसका कथन है? यह किसका कथन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि जे हैबरमास का। आधुनिकता एक अधूरी परियोजना है, यह कथन जे हैबरमास का है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक मानव शास्त्र तुलनात्मक समाजशास्त्र के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि रेडक्लिफ ब्राउन का। सामाजिक मानव शास्त्र तुलनात्मक समाजशास्त्र के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है, यह कथन रेडक्लिफ ब्राउन का है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, यह किस, किसने कहा कि कृषक समाज अंश संस्कृत के साथ अंश समाज है? तो यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आंद्रे वैतेई ने। आंद्रे वैतेई ने कहा है कि कृषक समाज अंश संस्कृत के साथ अंश समाज है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र सामाजिक व्यवस्था और प्रगति का विज्ञान है, यह किसने कहा? तो यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अगस्त काम्टे ने। अगस्त काम्टे का मत है कि समाजशास्त्र सामाजिक व्यवस्था और प्रगति का विज्ञान है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन से आशय उस बदलाव से है जो समाज के ढांचे और प्र, प्रकार्यों से प्रकार्यों में घटित हो, किसने यह परिभाषित किया था? किसने परिभाषित किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि के डेविस ने। ठीक है, किंग्सले डेविस के अनुसार सामाजिक परिवर्तन से आशय उस बदलाव से है जो समाज के ढांचे और प्रकार्यों में जो है घटित हो। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाज एक प्राकृतिक प्रघटना की तरह ही वैज्ञानिक अन्वेषण की वस्तु है, यह कथन किसका है? Option number A A R MacIver का, आर एम मैकाइवर का, option number C K M K Davis का, ऑप्शन नंबर सी है टीवी बोटोमोर का और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी ई दुर्खीम का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि दुर्खीम का। समाज एक प्राकृतिक घटना की तरह ही वैज्ञानिक अन्वेषण की वस्तु है, यह कथन दुर्खीम का है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि परिवार ही सारे असंतोष का स्रोत है? यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि लीच ने। लीच ने कहा है कि परिवार ही सारे असंतोष का स्रोत है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने समाजशास्त्र को सामाजिक सांस्कृतिक घटनाओं का सामान्यीकरण करने वाला विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है? किसने किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पीटर सोरोकिन ने। सोरोकिन ने समाजशास्त्र को सामाजिक सांस्कृतिक घटनाओं का सामान्यीकृत करने वाला विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसका कथन है कि समाजीकरण सीखने की वह प्रक्रिया है जो सीखने वाले को सामाजिक भूमिकाओं का निर्वहन करने योग्य बनाती है? तो यह कथन किसका है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एच एम जॉनसन का।
एच एम जॉनसन का कथन है कि सामाजिकरण सीखने की वह प्रक्रिया है जो सीखने वालों को सामाजिक भूमिकाओं का निर्वहन करने योग्य बनाती है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र समाज का विज्ञान है, यह परिभाषा किसकी है? यह परिभाषा किसकी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एल एफ वार्ड का। समाजशास्त्र समाज का विज्ञान है, यह परिभाषा जो है यह एल एफ वार्ड का है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, यह कथन किसका है? विवाह नातेदारी का स्रोत है। यह कथन किसका है कि विवाह नातेदारी का स्रोत है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि वी मेलिनोवस्की का। वी मेलिनोवस्की का कथन है कि विवाह नातेदारी का स्रोत है। क्वेश्चन का right answer option number B. आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि मनुष्य अपनी आदतों के द्वारा सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया में नियंत्रित होता है? यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि थोरोस्टेन वेबलिन ने। थोरोस्टेन वेबलिन ने कहा है कि मनुष्य अपनी आदतों को आदतों के द्वारा सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया में नियंत्रित होता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि समाज में संघर्ष का मूल कारण प्रभुत्व की इच्छा का होना है? यह किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नीत्शे ने। नीत्शे ने कहा है कि समाज में संघर्ष का मूल कारण प्रभुत्व की इच्छा का होना है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, यह कौन कहता है कि वह राज्य और सरकार सर्वोत्तम है जो सबसे कम प्रशासन करे और जनता के जीवन में कम हस्तक्षेप करे? यह जो है किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि इवान इलिच ने। इवान इलिच का कहना है कि वह राज्य और सरकार सर्वोत्तम है जो सबसे कम प्रशासन करे और जनता के जीवन में जो है कम हस्तक्षेप करे। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, बेरोजगारी श्रम बाजार की वह दशा है जिसमें श्रम शक्ति की पूर्ति कार्य करने के स्थानों की संख्या से अधिक होती है, किसने परिभाषित किया है? यह किसने परिभाषित किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि इलियट एवं मैरिल ने। इलियट एवं मैरिल का मत है कि बेरोजगारी श्रम बाजार की वह दशा है जिसमें श्रम शक्ति की पूर्ति कार्य करने के स्थानों की संख्या से अधिक होती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, धर्म वास्तविक है परंतु ईश्वर धर्म का सार नहीं है, यह किसका कथन है? तो यह किसका कथन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि इमाइल दुर्खीम का। इमाइल दुर्खीम ने इमाइल दुर्खीम ने the elementary forms of religious life में धर्म की समाजशास्त्रीय व्याख्या की। उनका मानना है कि धर्म वास्तविक है परंतु ईश्वर धर्म का सार नहीं है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, आधुनिकीकरण और औद्योगिकरण के साथ प्रकार्यात्मक साहचर्य है, किसने कहा था या किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डब्ल्यू ई मूरे ने। डब्ल्यू ई मूरे ने कहा है कि आधुनिकीकरण को औद्योगिकरण के साथ प्रकार्यात्मक साहचर्य है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, व्यवसाय और केवल व्यवसाय ही जात प्रथा की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है, यह किसका मत है? यह किसका मत है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आर नेसफील्ड का। आर नेसफील्ड का मत है कि व्यवसाय और केवल व्यवसाय ही जाति प्रथा की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि मद्यपान अनियंत्रित पीना है? मद्यपान अनियंत्रित पीना है, किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डब्ल्यू जी रेकलेस ने। डब्ल्यू जी रेकलेस ने कहा है कि मद्यपान अनियंत्रित पीना है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, कृषक समाज आधा समाज है, ऐसा किसने कहा है? कृषक समाज आधा समाज है, ऐसा किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जॉर्ज फास्टर ने। जॉर्ज फास्टर ने कहा है कि कृषक समाज आधा समाज है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक व्यवस्था के एजिल मॉडल को किसने विकसित किया है? फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप लोगों से पिछले प्रैक्टिस सेट में पूछा गया था, जिसका जो है मैक्सिमम लोगों ने सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि टालकट पार्सन्स ने। सामाजिक क्रिया को सामाजिक प्रणाली यानी कि व्यवस्था तथा प्रणालियों से संबंध पार्सन्स ने प्रणालियों और उप प्रणालियों के बृहद प्र-, प्र-, प्रतिरूप यानी कि मॉडल की रचना की है। उन्होंने बताया कि कोई भी प्रणाली तब तक जीवित रह सकता है, कोई भी प्रणाली तब तक जीवित रह सकती है जब तक वह, वह जो है चार प्रकार्यात्मक आवश्यकताओं की पूर्ति करती रहती है। ये चार आवश्यकताएं हैं अनुकूलन, लक्ष्य उपलब्धि, एकीकरण, प्रतिमान, अनुरक्षण। इन आवश्यकताओं की पूर्ति की प्रक्रिया में प्रत्येक प्रणाली यानी कि व्यवस्था चार प्रकार की विशिष्ट उपव्यवस्थाओं को विकसित करती है। पार्सन्स की सर्वाधिक प्रसिद्ध वर्गीकृत योजनाओं में यह योजनाएं A G A, A G I L model के नाम से जानी जाती हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञानों की डॉट डॉट के समान है। किसके समान है? ऑप्शन नंबर ए दासी, ऑप्शन नंबर बी मालकिन, ऑप्शन नंबर सी बहन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रतिद्वंदी। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे प्रैक्टिस सेट के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें, और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें, और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे क्या होगा हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में जरूर कंसिडर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।